Hello friends, welcome to our channel. बच्चों, लास्ट क्लास में हमने चार पॉइंट्स कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ IKS के कंप्लीट किए थे। आज के जो छः बचे हुए पॉइंट्स हैं बच्चों, आज हम कवर करने की कोशिश करेंगे। आई होप लास्ट क्लास आपको बहुत बोरिंग तो नहीं लगी होगी। आप तो छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, जल्दी ख़त्म हो जाएंगे। तो बच्चों, आज थोड़ा स्टार्ट करने से पहले जो आगे के छः पॉइंट्स हैं, मैं चाहती हूँ कि चार पॉइंट्स हम फटाक से रिवाइज कर लेते हैं, फिर हम कंटिन्यू करते हैं। चलो बच्चों फटाफट देखते हैं। तो पहला पॉइंट जो हमने कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ IKS में देखा था, दैट वाज होलिस्टिक अप्रोच, जहाँ पर हम सारी चीज़ों को uh, क्या करते हैं, ह्यूमन एस्पेक्ट्स को इंटीग्रेट करते हैं, जहाँ पर बॉडी हो गया, माइंड हो गया, स्पिरिट हो गया, क्या हो रही है, इंटीग्रेट कर रहे हैं, ठीक है। फिर हमने इंडियन फिलोसफी पढ़ी थी। इंडियन फिलोसफी में हमने क्या पढ़ा था, आस्तिक और नास्तिक पढ़े थे। आस्तिक का मतलब क्या होता है, जो वेदास पे बिलीव करते हैं। नास्तिक का मतलब क्या होता है, जो वेदास पे बिलीव नहीं करते। फिर जो आस्तिक थे वो दो पार्ट में डिवाइड हो गए, मतलब क्या, एथिस्ट थे और नॉन एथिस्ट थे, ठीक है। फिर एथिस्टिक अथिस्टिक वाले क्या थे, जो गॉड को नहीं मानते हैं। थिस्टिक मतलब क्या, जो गॉड को मानते हैं। तो अथिस्टिक वाले अगेन तीन पार्ट में डिवाइड होते हैं, सांख्य, न्याय एंड वैशेषिका। और थिस्टिक वाले क्या, योगा, फिर पूर्व मीमांसा एंड वेदांत। नास्तिक वाले कौन से हो गए, बुद्धिज्म, जैनिज्म, चार्वाक एंड अजीविका। बच्चों आगे चलते हैं, फटाफट से देखते हैं। पहली फिलॉसफी हमने पढ़ी थी सांख्य फिलॉसफी, किसने दी है, कपिल मुनि जी ने दी है। इन्होंने क्या लिखा है, सांख्य सूत्र लिखा है, ठीक है। सांख्य फिलॉसफी में हमने देखा था कि ये डुअलिज्म पे बिलीव करता है। ये किस दो पार्ट में, ये कहता है कि जो यूनिवर्स है दो पार्ट में डिवाइडेड है, किस पे, पुरुष एंड प्रकृति में, ठीक है। पुरुषा जो, जो हम देख नहीं सकते हैं, फील फील कर सकते हैं, ठीक है। एंड प्रकृति क्या, जो हम देख सकते हैं, फील कर सकते हैं। पुरुषा में क्या आ जाएगा, एग्जाम्पल सोल आ जाएगी आपकी, ठीक है। फिर आगे देखते हैं कि जब पुरुष और प्रकृति मिलते हैं तो जीव का जन्म होता है। जब पुरुष और प्रकृति अलग हो जाते हैं तो फिर क्या है, उसे साल्वेशन बोलते हैं। तो ये थी हमारी सांख्य फिलॉसफी, जो गॉड पे बिलीव नहीं करती है और ये कहती क्या है कि अगर आपको मोक्ष प्राप्त करना है तो आप ट्रू नॉलेज से ही मोक्ष प्राप्त कर सकते हो। This was all about the Sankhya philosophy. Second philosophy हमारी बच्चों क्या थी, न्याय स्कूल था। न्याय स्कूल का मतलब क्या है कि फाउंडर कौन थे, अक्षपदा गौतम जी थे। उन्होंने क्या लिखा था, न्याय सूत्र लिखा था। ये फिलॉसफी किस पे बिलीव करती थी, लॉजिकल रीजनिंग के ऊपर बिलीव करती थी। ये कहती थी कि नॉलेज हम कैसे गेन कर सकते हैं, परसेप्शन से गेन कर सकते हैं, inference, comparison and verbal testimony से गेन कर सकते हैं। ये फिलॉसफी बहुत ही सिमिलर थी वेस्टर्न फिलॉसफी से। नेक्स्ट क्या है बच्चों, वैशेषिका स्कूल है। वैशेषिका स्कूल की जब हम बात करते हैं तो हमने फाउंडर किसे देखा था, ऋषि कनाड को देखा था, ठीक है। इसमें हमने पढ़ा था कि एटम्स होते हैं, जब ब्रह्मा कॉन्शियसनेस क्रिएट कर देते हैं एटम्स में तो वो कन्वर्ट हो जाते हैं फिर मॉलिक्यूल्स में, मॉलिक्यूल्स मिलके क्या बनते हैं बच्चों, एलिमेंट्स बनते हैं। तो हमने यहाँ पर देखा था कि ये फिलोसफी कहती है कि जो हमारा यूनिवर्स है वो पांच चीज़ों से बना है। किससे बना है? फायर से, एयर से, वाटर से, अर्थ एंड स्काई से बना हुआ है, ठीक है। ये जो फिलोसफी है ये न्याय फिलोसफी के बहुत ही क्लोज है। क्यों? क्योंकि दोनों साइंटिफिक रीजनिंग के ऊपर डिपेंड करते हैं एंड फर्दर आगे जाकर क्या हो जाते हैं, दोनों यूनिफाइड हो जाएंगे, ठीक है बच्चों। आई होप थोड़ा बहुत ध्यान पे आ रहा होगा आपको, हम बस रिविजन करें इसलिए फटाफट चल रहे हैं। फिर आता है योगा स्कूल। योगा के डायग्राम्स आप देख सकते हो बच्चों यहाँ पर। फिर ये योगा किसने दिया है? पतंजलि ने दिया। पतंजलि ने क्या लिखा था? ऋषि पतंजलि ने योग सूत्र भी लिखा है, ठीक है। तो हमने योगा में क्या पढ़ा था? योगा में पढ़ा था कि इंटीग्रेट करती है क्या क्या चीज़ों को, तीन चीज़ों को, माइंड, बॉडी एंड स्पिरिट। फिर हमने तीन चीज़ें पढ़ी थी योगा प्रैक्टिसेस की, कौन कौन सी? आसनास, प्राणायाम्स एंड ध्याना। आसनास बेसिकली क्या होता है? आपके बॉडी पोस्चर से रिलेटेड होता है, जो हमारी बॉडी को फ्लेक्सिबल करती है, स्ट्रेंथ बढ़ाती है और बैलेंस के बैलेंस का काम करती है। प्राणायाम की अगर हम बात करते हैं तो that is related to what? Breathing exercises. वो हमारी रेस्पिरेटरी जो एफिशिएंसी है उसे क्या करती है? बढ़ाती है और हमारे दिमाग को क्या करती है? काम करती है। फिर आता है हमारे पास ध्यान। व्हाट इज़ ध्यान? ध्यान मतलब कंसंट्रेट करना, इनर पीस लाना, फिर क्या है? स्पिरिचुअली अवेयर होना। तो बच्चों योगा में हमने क्या देखा, हमारा फिजिकल का भी काम होता है जो हम बॉडी से रिलेटेड करते हैं, दिमाग मेंटली भी काम होता है, फिर हम स्पिरिचुअल में चले जाते हैं। और ये सब चीज़ें कैसे हो पाती है? जब हम डिसिप्लिन्ड होते हैं तभी हो पाएगी, ठीक है बच्चों। फिर हमने एट फंडामेंटल्स देखे थे योगा में, कौन कौन से देखे थे? यम, नियम, आसनास, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान एंड समाधि, ठीक है। फिर हमने देखा था कि जो योगा है सिर्फ हिंदुइज्म में नहीं है, अब तो वो बहुत ही स्प्रेड हो गई है, बुद्धिज़्म और जैनिज़्म में भी हो गई है। और हर साल कब मनाया जाता है yoga day? International yoga day मनाया जाता है इक्कीस जून को। आई होप आपको याद भी होगा, मैंने इंपॉर्टेंट भी बोला था लास्ट क्लास में। अब नेक्स्ट टॉपिक इज व्हाट? पूर्व मीमांसा। ये किसने दिया? ऋषि जामिनी ने दिया। ये क्या कहते हैं? ये कौन से पार्ट पे फोकस करते हैं? रिचुअल पार्ट वेदास के फोकस करते हैं। अब मीमांसा का मतलब क्या होता है, ये भी हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था, किसी चीज़ को डीपली समझना, उसी को हम कहते हैं मीमांसा, ठीक है। फिर है उत्तर मीमांसा, जिसको हम वेदांत भी बोलते हैं। तो हमने देखा था कि पूर्व मीमांसा जो है वो ब्राह्मणास पार्ट जो वेदा का होता है, जो रिचुअल पार्ट की हम बात करते हैं, कर्मकांड की बात करते हैं, वो सारी कहाँ आती है? पूर्व मीमांसा में आती है। बट जब हम उत्तर मीमांसा की बात करते हैं तो that is related to the Upanishad part of the Vedas. हमने देखा था कि वेदास के चार पार्ट होते हैं, ब्राह्मणा, संहिता, आरण्यका एंड उपनिषद, ठीक है बच्चों। तो हमने देखा था कि ब्रह्मसूत्र लिखी है वेदायन ने, कब लिखी है? सेकेंड सेंचुरी में, and this is the oldest text in Vedanta, ठीक है। वेदांत का मतलब क्या होता है कि सिर्फ एक ही सच है एंड वो सच क्या है? वो ब्रह्म है, ठीक है बच्चों। आगे चलते हैं, वेदांत फिलोसफीज तीन बेसिक हिंदू टेक्स्ट से हैं, इंटरप्रिटेशन है किसका किसका? उपनिषद, ब्रह्मसूत्र एंड भगवत गीता का। फिर हमने तीन सब स्कूल्स पढ़े थे, जिसमें से पहला स्कूल सब स्कूल हमने क्या पढ़ा था?
आदि शंकराचार्य जी का पढ़ा था अद्वैत वेदांत, मतलब नॉन डुअलिज्म पे बिलीव करता है। ये कहता है कि आत्मा और परमात्मा क्या है, अलग अलग नहीं है, दोनों सेम है। फिर नेक्स्ट फिलोसफी हमारी क्या आ रही थी, रामानुजा की थी। रामानुजा ने क्या फाउंड किया था, विशिष्ट अद्वैता, ठीक है। यह है रामानुजा की पिक्चर, आप देख सकते हो। यह है विशिष्ट अद्वैता। ये क्या बिलीव करते हैं, ये कहते हैं कि आत्मा और परमात्मा दोनों अलग होते हैं, बट गॉड की ग्रेस से मतलब आ, ये दोनों आपस में मिल सकते हैं। फिर क्या है, माधवाचार्य जी की बात हो रही है। माधवाचार्य जी क्या कहते हैं कि ये दोनों क्या है, आत्मा और परमात्मा दोनों अलग चीज़ है, बट अगर हम भक्ति करते हैं तो दोनों को हम मिल सकते हैं। ये हमारा क्विक रिव्यू था जो हम लास्ट क्लास में कर चुके हैं। अब ये हमने spiritual wisdom and textual tradition की भी बात करी थी बच्चों, जिसमें हमने वेदास पढ़े थे। वेदास क्या थे, वेदा कहाँ से लिया गया है, उसका uh, कौन से वर्ड से लिया गया है, उसका रूट वर्ड कौन सा है, विद है, उसका मतलब क्या होता है, नॉलेज। वो क्या श्रुति से हम लेते थे पहले। वेदास कितनी तरह की होती है, चार तरह की होती है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद एंड अथर्ववेद। फिर वेदास के हमने चार पार्ट देखे, संहिता, ब्राह्मणा, आर्यंका एंड उपनिषद। सबसे पुराना हिंदू टेक्स्ट है और कौन आ, किस भाषा में है, ये संस्कृत भाषा में, ठीक है। फोर वेदास को जब हम डिटेल में देखा था तो हमने ऋग्वेदा में कितने हिम्स देखे थे, 1028 हिम्स देखे थे। कितने मंडलास थे, 10 मंडल्स में डिवाइड था, ठीक है। यूनेस्को ने इसे कौन सा खिताब दिया, वर्ल्ड ह्यूमन हेरिटेज का खिताब दिया। उपनिषद कितने थे, टोटल 103 उपनिषद है। फेमस कौन से, 13 है। फिर हमने भगवत गीता देखा था, भगवत गीता किसका पार्ट है, कौन से एपिक का पार्ट है, दैट इज महाभारत का पार्ट है, ठीक है। भगवत गीता किस किस की बातों का या किस किस का डायलॉग के बारे में बताता है, that is Arjuna and Krishna के बारे में, लॉर्ड कृष्णा के बारे में बताता है। किस चीज़ के ऊपर बात होती है, धर्म के ऊपर बात होती है। धर्म मतलब ड्यूटी, भक्ति मतलब डिवोशन एंड ज्ञान मतलब नॉलेज। फिर आते पुराणास, पुराणास मतलब ओल्ड, समथिंग ओल्ड, ठीक है। तो कॉस्मोलॉजी, मॉरालिटी के ऊपर एंड एथिकल कंडक्ट के ऊपर बात होती है, ठीक है। फिर हमने साइंटिफिक कॉन्ट्रीब्यूशंस देखे थे, जिसमें हमने मैथमेटिक्स में कुछ नाम देखे थे, जैसे बौद्धायन जी का नाम देखा था, आर्यभट्ट का नाम देखा था, ठीक है, ब्रह्मगुप्त देखा था, भास्करा टू मतलब भास्कराचार्य जी का नाम देखा था, ठीक है। ये सारे फेमस फेमस कौन थे मैथमेटिक, एंशिएंट मैथमेटिशियन थे जिन्होंने बहुत अच्छे अच्छे काम करे हैं जो आज की डेट में भी हम यूज़ कर रहे हैं। फिर हमने एस्ट्रोनॉमी और मेडिसिन देखा था। मेडिसिन की जब हम बात कर रहे थे तब हमने आयुर्वेदा देखा था और चरका एंड आत्रेय ऋषि का नाम देखा था। फिर यहाँ फिर मेटलर्जी में हमने देखा था कि हमारे बहुत हाई क्वालिटी की स्टील एंड आयरन प्रोड्यूस होती थी। इनफैक्ट बच्चों जिंक भी हमारी कंट्री में जिंक अट्रैक्शन एक्सट्रैक्शन जो था ना, बहुत साल पहले ही हमने देख लिया था, क्योंकि जिंक जो अट्रै मतलब एक्सट्रैक्ट करते हैं ना बच्चों, एक सर्टेन डिग्री में एक्सट्रैक्ट किया जाता है और वो हमारी कंट्री में बहुत साल पहले ये हो चुका था। वेस्टर्न में तो बहुत सालों के बाद ये कंसेप्ट समझ में आया था। तो जिंक भी आप एक याद कर सकते हो मेटलर्जी की जब हम बात करते हैं। तो बच्चों आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Finally cultural diversity and artistic expression. तो हमने चार पॉइंट्स जो लास्ट क्लास में करे थे, हमने उसका थोड़ा सा ब्रीफ डिस्क्रिप्शन देख लिया। अब हम वापस अपनी लेक्चर को आज स्टार्ट करते हैं। बच्चे जुड़े रहना, कंटिन्यू करते हैं। Number five, cultural diversity and artistic expression. India's cultural diversity is reflected in its languages. हमारी जो भारत की कल्चरल डाइवर्सिटी है, हमारा जो कल्चर है बहुत ही डाइवर्स है ना। हर हर पचास किलोमीटर में तो आप देखोगे कि भाषा बदल जाती है, टेस्ट बदल जाता है, हम इतने डाइवर्सिफाइड है। तो हम देखते हैं कि हमारा कल्चरल डाइवर्सिफिकेशन कहाँ कहाँ आता है। लैंग्वेजेस, अगर हम भारत की लैंग्वेजेस की बात करें तो बच्चों हमारे भारत में बहुत तरीके की लैंग्वेजेस बोली जाती है। हिंदी, पंजाबी, मराठी, गुजराती, उड़िया, बंगाली और भी तरह तरह की, तमिल हो गया, तेलुगु हो गया, बहुत तरह की भाषाएं बोली जाती है। अगर हम ऑफिशियली बात करें तो हमारी बाईस ऑफिशियल लैंग्वेज बोली जाती है हमारे भारत में। हमारे बहुत सारे ट्रेडिशंस हैं, कस्टम्स हैं एंड आर्टिस्टिक एक्सप्रेशंस हैं। The art the arts players <coughs> sorry the arts play a significant role in Indian culture encompassing literature की बात करते हैं तो हमारे पास ब्यूटीफुल लिटरेचर है। अगर आप देखना देखोगे तो इंडियन लिटरेचर स्पैन्स एपिक्स। दो एपिक्स हम सबने सुना है, रामायण एंड महाभारत। सुना तो होगा ही होगा, बट साथ में वो जो टीवी सीरियल भी आते थे ना रामायणा के, महाभारत के, लॉकडाउन में तो बहुत देखा है ये सबने, ठीक है। Classical Sanskrit text, religion regional literature in various languages. देखो बच्चों बहुत लैंग्वेजेस में ना uh, मतलब रीजन के हिसाब से, लैंग्वेजेस के हिसाब से वो uh, क्या कहते हैं, लिटरेचर को कन्वर्ट किया जाता है ताकि वो अपनी uh, आसानी से वो चीज़ों को समझ ले। क्योंकि कई बार जो होता है ना, चीज़ें बहुत कॉम्प्लेक्स होती है, जब आप उसको कन्वर्ट करते हो ना अपनी लैंग्वेज में तो समझने में बहुत आसानी हो जाती है। इसीलिए कहा जाता है regional literature in various languages and modern literary work. Music की जब हम बात करते हैं बच्चों, क्लासिकल म्यूजिक, अभी तो आप ढिंचक ढिंचक ही सुनते हो ना, क्लासिकल कहाँ सुनोगे। बट हम जो बात करें बच्चों, क्लासिकल म्यूजिक की बात करें, जो कि हम हिंदुस्तानी म्यूजिक, दो म्यूजिक होते हैं। हिंदुस्तानिक म्यूजिक की जब हम बात करते हैं, ये नॉर्थ इंडिया की बात करते हैं, एक होता है कर्नाटक म्यूजिक जो कि साउथ इंडिया में है, ठीक है। और जब म्यूजिक की बात करेंगे तो बच्चों राग और ताल तो होंगे ही है ना, तभी तो म्यूजिक का आनंद भी आएगा, ठीक है। तो रागस किसके कहते हैं? इंट्रिकेट मेलोडीज को कहते हैं, और रिदमिक पैटर्न्स को हम क्या कहते हैं? ताल कहते हैं। डांस, हमारे भारत में आप देखोगे तो फोक डांसेस आपने सुना ही होगा, भरतनाट्यम हो गया, ठीक है, कथक हो गया, ओडिसी हो गया, कुचिपुड़ी हो गया, Manipuri, which combine expressive movements.
आप देखोगे ना, अगर आप डांस के शौकीन हो, वो आजकल का वेस्टर्न डांस नहीं, ठीक है, अभी जो थ्री टू वाला डांस नहीं, हम जो बात कर रहे हैं ना बच्चों, वो हम डांस की बात कर रहे हैं जो फोक डांसेस होते हैं, ठीक है। जब ये सारे डांस फॉर्म आप देखोगे ना तो आप इनका फेशियल एक्सप्रेशन देखना, ऐसा लगता है ये कुछ बता रहे हैं, ठीक है। तो which combines expressive moments with story telling and spiritual themes. अब बच्चों आप लोगों का एक काम है, ये जितने नाम हम पढ़ रहे हैं ना, भरतनाट्यम, कथक, ओडिसी, कुचिपुड़ी, मणिपुरी, आप कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताना कि ये सारे डांसेस कहाँ के हैं, ठीक है। I will be waiting for the same. Next हम पढ़ते हैं बच्चों विजुअल आर्ट। विजुअल आर्ट का मतलब क्या है? जो हम देख पा रहे हैं आर्ट वही है क्या? स्कल्पचर्स, डिफरेंट पेंटिंग्स है हमारे इंडिया में, architecture, monuments, forts, palaces, different palaces आपको देखने को मिलेंगे, फोर्ट्स देखने को मिलेंगे, ठीक है, मॉन्यूमेंट्स हैं, traditional crafts that reflected aesthetic beauty, ये सारे क्या है? ब्यूटी तो है, स्पिरिचुअल सिंबलिज्म ही तो है, ठीक है। आपको आर्किटेक्चर वर्क हमारे अंदर यहाँ पर बहुत ही सुंदर है बच्चों। बहुत सारी साउथ में अगर आप मंदिर जाओगे ना तो वो एक ही स्टोन के बने, आप जब उसके आर्किटेक्चर देखोगे ना आप बोलोगे यार ये कैसा पॉसिबल है, ठीक है। ऐसे बहुत सारे आपको पैलेसेस भी देखने में देखने होंगे। एमपी में भी बहुत फेमस पैलेसेस है, फोर्ट्स, मॉन्यूमेंट्स भी देखने को मिलेंगे। आप देखना कभी, जाना कभी ट्रेडिशनल मॉन्यूमेंट्स आर्किटेक्चर की तरफ, आप उसकी ब्यूटी देखना कि किस तरह कारीगरी की गई है, बहुत ही बेहतरीन होते हैं। फिर आता है हमारा नेगा next point number six, yoga and meditation practices. Yoga and meditation, ये फिर से आ गया पॉइंट, अभी हम पढ़ के आए हैं। India is revered as the birth place of yoga. Yoga का बर्थ प्लेस क्या है हमारे पास? भारत ही तो है। A spiritual and physical discipline aimed at integrating mind, body and spirit. किसका इंटीग्रेशन है? माइंड का, बॉडी का एंड स्पिरिट। अब तक तो याद हो जाना चाहिए यार। Yoga practices include asanas. Asanas का मतलब क्या है? फिजिकल पॉस्चर्स, फ्लेक्सिबिलिटी, स्ट्रेंथ और बैलेंस करता है। प्राणायाम्स की अगर हम बात करते हैं, breathing exercises enhance what? Respiratory efficiency. फिर ध्यान की बात करते हैं तो क्या है? इनर पीस आता है, कंसंट्रेशन बढ़ाओ और स्पिरिचुअल अवेयरनेस बढ़ेगा। तो योगा की बात करते हैं तो बच्चों योगा सिर्फ भारत में ही नहीं, ये अब ग्लोबली चलता है, बट इसकी देन कहाँ से है? भारत से। आज की टाइम में देखोगे सब फिटनेस फ्रीक हो रहे हैं, हर दूसरा आदमी को स्ट्रेस हो रहा है, सब कहाँ जा रहे हैं? योगा की तरफ ही तो जा रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करते हैं बच्चों, next point is what? Ethical and social values.
Indian knowledge system emphasize ethical values. अब देखो एथिकल, एथिकल का मतलब क्या होता है? एथिक्स, सही या गलत, गुड और बैड, इसी को एथिक्स बोलते हैं। The Indian knowledge system emphasize क्या? Ethical values such as what? Non violence, ahimsa. Non violence का मतलब क्या होता है? अहिंसा। अहिंसा को ही नॉन वायलेंस बोलते हैं। अहिंसा क्या सिर्फ मारना नहीं, इसी को बोलते हैं क्या? नहीं, थॉट में भी आना चाहिए। आप जब बोलते हो तब आना चाहिए, जब एक्शन करते हो तब आना चाहिए। तो ये सारी चीज़ों को हम नॉन वायलेंस बोलते हैं। ट्रूथफुलनेस मतलब <coughs> सच बोलना, कंपैशन करुणा मतलब सिंपैथी, और जितने भी फॉर्म्स ऑफ लाइफ हैं सबकी रिस्पेक्ट करना, इसी को क्या कहते हैं? Ethical values. These values are embedded in, ये सारी की सारी जो हम वैल्यूज पढ़ रहे हैं ना, नॉन वायलेंस पढ़ा, सत्य पढ़ा, करुणा पढ़ा, ये सारी की सारी हमें कहाँ मिलती है? कल्चरल प्रैक्टिसेस में होती है। जितनी रिलीजियस टीचिंग्स है वो भी तो हमें यही बोलती है ना, भैया सत्य बोला करो, नॉन वायलेंस को सपोर्ट करते हैं, ठीक है। Influencing what? Social behaviour and interpersonal relations. तो ये बेसिकली ये सारी चीज़ें मिलाकर क्या करेगा? सोशल बिहेवियर में चेंजेस लेकर आएगा, और जो इंटरपर्सनल रिलेशंस होते हैं, ठीक है, आपस में जो संबंध होते हैं उसे भी तो इम्प्रूव करेगा ना। मारपीट करोगे तो कहाँ से इम्प्रूवमेंट होगी? Next is education and transmission of knowledge. Transmission of knowledge का मतलब क्या होता है? नॉलेज को पास करना। आपने एक पिक्चर कभी देखी होगी, आपने देखा होगा कि गुरु एक ऊपर वाली जगह पे बैठे होते हैं, नीचे बच्चे बैठे होते हैं, शिष्य नीचे बैठे होते हैं, और उनको क्या ओरली क्या दिया जा रहा है? ज्ञान दिया जा रहा है, नॉलेज पास की जा रही है। वही होता है transmission of knowledge. Traditionally knowledge in India was transmitted through what? Oral tradition. कैसे ट्रांसमिट की नॉलेज को कैसे ट्रांसमिट किया जाता था, ज्ञान कैसे दिया जाता था? ओरली दिया जाता था। जहाँ पर क्या गुरुज, गुरुज किसे कहते हैं? टीचर्स को। वो क्या करते थे? टीचिंग्स देते थे किसे? डिसाइपल्स को, मतलब शिष्य को। गुरु क्या कर रहा है? शिष्य को क्या दे रहा है? ज्ञान दे रहा है। कहाँ पर? आश्रम्स में। आप आश्रम्स बोलो या फिर आप गुरुकुल्स बोलो। गुरुकुल्स का मतलब क्या होता है? ट्रेडिशनल वो कहते हैं ना रेसिडेंशियल स्कूल्स, उसे हम गुरुकुल्स कहते हैं। फिर आश्रम्स होते थे, वहाँ पर क्या होता था कि गुरुकुल सिस्टम में क्या होता था कि बच्चे जो होते थे वो गुरु के घर में जाकर विद्या लेते थे। तो वहाँ पर क्या होता था कि जो शिष्य है वो नीचे बैठेंगे, गुरु क्या है वो ऊपर बैठेंगे, और वो ओरली क्या कर रहे हैं, उनको ज्ञान दे रहे हैं। और ये जो ज्ञान है ये बहुत डीप लर्निंग क्रिएट करता था, ठीक है। स्पिरिचुअली बहुत एजुकेट होते थे, मेंटली बहुत एजुकेट होते थे। This intimate This intimate teacher student relationship fostered what? ये जो रिलेशनशिप थी टीचर की, ये क्या होती थी? डीप लर्निंग क्रिएट कर रहे थे और स्पिरिचुअली क्या हो रहे थे बच्चों? ग्रो कर रहे थे। तो हमने क्या देखा कि जो गुरु और शिष्य वाली जो बात होती थी, यहाँ पर नॉलेज तो ट्रांसफ़र हो रहा था, इससे क्या हो रही थी? डीप लर्निंग हो रही थी, मतलब डेप्थ में बच्चे चीज़ें समझ रहे थे और क्या स्पिरिचुअली भी ग्रो कर रहे थे। ठीक है, आई होप बच्चों ये पॉइंट बहुत क्लियर हो गया आप लोगों को। Next point is what? Point number 9, impact on legacy. The Indian knowledge system has had a profound impact on not only within India but globally. इसका इम्पैक्ट का सिर्फ भारत में ही नहीं था, हमारी जो संस्कृति है, हमारी जो फिलोसफीज़ है, वेदांता है, योगा है, ये आप देखोगे ना सिर्फ भारत पे ही नहीं चलती, ये बाहर पे भी लोगों पे स्प्रेड है, बाहर भी लोग बहुत इसके ऊपर रिसर्च कर रहे हैं। Its contribution to philosophy, mathematics, medicine and spirituality have influenced what? किसको किसको इन्फ्लुएंस किया? स्कॉलर्स है, साइंटिस्ट है, फिलोसोफर्स है, पूरे दुनिया भर के सबको हमारी जो संस्कृति है वो क्या करी है, इन्फ्लुएंस की है। Concepts such as yoga, Ayurveda and decimal system have left an indelible mark on human civilization. अगर हम योगा वगैरह की बात करते हैं, योगा, आयुर्वेदा, डेसिमल सिस्टम, ये सारी चीज़ें अगर आप देखोगे ना तो बहुत ही रिमार्केबल चीज़ें, आज भी ये चीज़ें यूज़ होती है, ना कि सिर्फ भारत में, पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड बच्चों ये चीज़ें यूज़ होती है। The very last point is modern relevance and adaptation. आज के समय में इसका रेलेवेंस क्या है वो हम देखते हैं। In current times India continues to draw from its ancient knowledge system. आज के समय में भी अगर देखा जाए तो हम लोग क्या कर रहे हैं, कंटिन्यूसली जो हमारी पुराना ज्ञान है हम उससे कुछ सीख रहे हैं, while adapting to modern challenges and opportunities. पुराना ज्ञान जो है वो तो हम यूज़ कर रहे हैं ताकि जो अपकमिंग हमारे में प्रॉब्लम्स है, पुराने ज्ञान को मॉडर्न के साथ मिलाकर जो प्रॉब्लम्स अपकमिंग आ रही है हम उसे सॉल्व कर सकें। ठीक है, Ayurveda and yoga have gained popularity globally for their holistic approach to health and wellbeing. जब हम आयुर्वेदा एंड योगा की बात करते हैं तो इन्होंने ना तो इंडिया में ही नहीं बल्कि पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड पे इनका बोलबाला है for what, health and wellbeing के लिए। India scientific and technological advancement continue to build upon its rich legacy, contribute to global innovation. अगर हम इंडिया की टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की बात करते हैं तो क्या है, ये बहुत ही रिच लेगेसी है बच्चों हमारे पास, और आज भी ये ग्लोबल इनोवेशन और डेवलपमेंट में क्या कर रहा है, हेल्प कर रहा है। तो हमने पढ़ा है ना कि फेमस मैथमेटिशियंस देखे हमने, कितने अच्छे कॉन्ट्रीब्यूशंस देखे हैं मैथमेटिक्स में, एस्ट्रोनॉमी में, साइंस में। हमने हर पार्ट में, अगर आप हिस्ट्री चेक करोगे ना बच्चों, हमने हर पार्ट में एक्सेल किया है। हमें अपना भारत ज्ञान तो नहीं पता है, हम इसीलिए ये सब्जेक्ट कंपलसरी भी बनाया गया है, क्योंकि हम सिर्फ मॉडर्न चीज़ों की तरफ जा रहे हैं और हमारी जो संस्कृति हम उसे छोड़ते जा रहे हैं। यही रियलाइजेशन की वजह से बच्चों ये सब्जेक्ट हमें इस बार से ऐड हुआ और that is a compulsory subject for everyone. तो बच्चों इसका कंक्लूजन हम एक बार पढ़ लेते हैं और फिर हम लेक्चर आज का एंड करते हैं। The Indian Knowledge System is a treasure trove of wisdom spanning philosophical insights, scientific discoveries. हमने क्या क्या देखा कैरेक्टरिस्टिक्स में? <coughs> सॉरी, फिलोसॉफिकल इंसाइट्स देखे थे ना, डिफरेंट स्कूल्स ऑफ थॉट्स देखे थे, साइंटिफिक डिस्कवरीज भी देखी है, आर्टिस्टिक एक्सप्रेशंस हमने जहाँ पर डांस, म्यूजिक, स्कल्पचर्स के बारे में बात किया, and cultural traditions. Its holistic approach, holistic approach हमने देखा था ना, integrating all aspects of human beings. Spiritual depth हमने देखा है जब हम योगास की बात कर रहे थे, and practical applications continue to inspire and enrich humanity. ये सारी चीज़ें क्या कर रही है, कंटिन्यू हमें इंस्पायर कर रही है और हमारी ह्यूमैनिटी को रिच बनाते जा रही है। एनरिच मतलब ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ा रही है, fostering a deeper understanding of life's mysteries and the interconnectedness of all existence. अब हम ज़्यादा से ज़्यादा अपनी लाइफ की मतलब मिस्ट्रीज़ को समझ पाएंगे और इंटरकनेक्शंस जो भी हैं एग्जिस्टेंस के, वो सारी चीज़ों को हम बच्चों समझ पाएंगे। तो आज का लेक्चर यही तक है बच्चों, आज हम इस क्लास को एंड करते हैं। I hope आपको सब कुछ समझ में आया होगा। फिर भी कोई डाउट है, कुछ ऐसी चीज़ है जो रह गई हो, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। बच्चों आपको मिलते हैं अगले लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much.